Hello students, good morning बटा आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ का जेग्राफी लेशन 4 क्लाइमेट पेटा ये लेशन का थाट वीडियो है इसे पहले दो वीडियो और मैं कर चुका हूँ लेशन पे अगर आप नहीं दिखें तो इतुप पजा का देख सकते हैं तो बटा आज का टॉपिक है इंडियन मांसून इसे पहले हम लोग पढ़े थे कि वाट अर्दा फैक्टर दा कंट्रोल साई एफेक्ट दा मांसून और वेदर क्लाइमेट अंड वेदर को अम लोग देखा था कि काउन काउन से फैक्टर से हैं तो समित्कार्द नेर वाट अल फेक्टर फैक्टर्स याट कंट्रोल सएंड ईफेक्ट वेदर & मानसून वाट दुछायएं वोग अर्दा सिम् तो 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 अस्टए मील इसक्स अपहुषँ गाउन जभाउन इंडियन मांसून तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं लोग, ध्यान से देखिएगा देखिए गारत की जो लगायु है, जो ख्लाइमेट है इंडिया की वो आपको मेली प्रहावित करता है मानसून मानसून विंट्स जो है हमारे देश की क्लाइमेट को एफेक्ट करता है the sellers who come to India in the historic times, where one of the first to have noticed the phenomenon of the monsoon पुराने समय में जब जो फर्नर हमारे कंट्री में आया करते थे उन्होंने घटना को मासूस किया और उन्होंने इंबताया कि मानसून, जो है मानसून, विंट्स जो है, वो अलग-अलग direction में अलग-अलग समय में जो फ्लो होता है, उसका वो लोग ने बहुत ज़्यदा एफेक्ट या उसका बेनफिट है था यहीं जब वो लोग फरन कंट्री से हमारे कंट्री में आया करते थे, तो इन हवाओं के माधियम से ने बहुत ज़्यदा बेनफिट होने काम किया, यानि जिस डियरेक्शन में विंट ब्लो होता था, उस डियरेक्शन उन्हें जाना होता था, और फिर वापसी के समय जो वि जाने में काफी help मिलते थी, the Arabs who have also come to India as traders name seasonal reversal of the wind system is monsoon, यानि जो आरफ कंट्री जो आते थे, जो वैपारी आते थे, हमारे कंट्री में, तो उस समय आते थे, जो हवाओं का जो रूख है, यान जो एर डियरेक्शन से ब्लो होने का, वो से डियरेक्शन में होता था, तो ऐसे लोग बोलते हैं, मानसून, यानि क्या मौसम हो गया है, अब हम वापास चलने का, चाकि जो हवाओं हैं, उस डियरेक्शन में चल रही है, तो आगे देखते हैं, और नेक्ष्ट, जो है, देखते हैं, तो यहां बात करते हैं, तो यहां बात करते हैं, तो आप माप की देख रही हैं, तो यह देख रहे हैं, यह माप है, इंडियन ओसेंस का, आप देख रहे हैं कि जिरो डिग्री एक्वेटर है, यह जिरो डिग्री जो एक्वेटर आपका है, वो आप देख रहे हैं, यह इंडियन ओसेंस में, जो यह जिरो डिग्री यहां प पर ज़्यादा जो है लोग experience कर पाते हैं तो आकर देखते हैं हम लोग और to understand the mechanism to understand the mechanism of the monsoon the following facts are important अगर आप monsoon की घटनाओं को बगर मासूस कहा चाहते हैं समधा चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है तो नीचे दिए कुछ factor को समधा जरूरी होता है next is differential heating and cooling of land and water देखिए जो हवाएं चलती हैं जो air blow होती है आपने कल भी पढ़ा था कि जो air होती है आपको high pressure से low pressure area की तरफ चलती है जब temperature high होता है तो आपको pressure low होता है और जब pressure high होता है तो temperature क्या होता है low होता है यानि कि जो हवाएं है वो थंडे च्छत्र से गर्म च्छत्र की तरफ चलने काम करती है तो creates a low pressure on the land mass of the India while the sea around experience comparatively high pressure ओके next है the shift of the position of inter-tropical convergence convergence zone जो थे ITCZ in summer over the ganga plane यानि कि जो हम लों कह रिया है गंगा रपुत्र का जो plane parts है this is the equatorial through the normally position about 15 degree north to equator यानि कि equator से क्यों 5 degree north जैसे बढ़ते है उसी को बोलते है जोने क्या Convergence Zone okay it is also known as the monsoon monsoon drop during the monsoon season और इसी जोन पर क्या होता है monsoon में monsoon season में यदा monsoon जो है high rain करने का work करता है मतलब होता है experience होता है the presence of high pressure area और यहां पर क्या होता है high pressure यह होता है कहां east of the medagascar जो medagascar का area होता है जो 20 degree south में होता है Indian ocean में वहां पर लगवक high pressure area बनता है जो कि वहां पर temperature क्या होता है temperature बहुत ही low हो जाता है the intensity and position of this high pressure area effect the Indian monsoon और यहीं जो है Indian monsoon यह करता है effect करता है प्रभावित करता है next number C है the presence of the high pressure area east of the medagascar तो हो गया next जलते हम देखते है deep point the Tibetan plateau gets intensely heated और तीबत का तो प्लेट्व है वो क्या होता है वो अधिक मात्रा में heat होता है summer season में which results in a strong vertical air currents and the formation of low pressure over the plateau at about 9 km above the sea level यानि कि जहाँ sea level से 9 km की जो उपर की अरिया होती है वहाँ पर क्या होता है बहुत तेज अधिक summer vacation में hot होने गुज़से वहाँ low pressure का अरिया बनता है तो हमाय क्या होती है शी के तरफ से शी के ओर से आप जाती है प्लेट्व की तरह यानि कि south से नर्थ के तरफ जो है हमाय चलने लगती है the moment of the westly jet stream to the north of the Himalaya and the presence of the tropical sterly jet stream over the Indian peninsula during the summer यही बजाए कि summer season में यहाँ कंट्री का जो पेनिसुलार पाठ है निकि southern पाठ है वहाँ पर क्या होती है जो कि उसर में जो आपको jet stream का जो blow होना start होता है यहीं जो हवाय है आपको sea से land की तरफ जो है चलने काम करती है देखते हैं इसके अलावा भी कुछ points है apart from this it has also been noticed that change in the pressure condition over the southern ocean also affect the monsoons यहीं कि इसके अलाव रहते हैं जो southern area में जो pressure conditions है वो भी क्या होता है change होते रहता है जो monsoon को effect करता है normally when the tropical eastern south Pacific ocean experience high pressure the tropical eastern Indian ocean experience low pressure यानि कि जो आपके Pacific ocean से जो eastern parts है पुर्वी tropical parts है वहाँ पर high pressure का field क्यार होता है बनता है और उसके अलावा जो है वो low pressure का field जो है create होता है तो next देखते हैं लोग there are several in the pressure conditions and the eastern Pacific has lower pressure in comparison to the eastern Indian ocean the periodic change in pressure और यह जो pressures है वो समय समय के साथ क्या होता है changes होता भी रहता है ओके हां इसको बोलते है साथार्ण choriole scolition और एशो बोलते हैं the difference in pressure over the the heat Pacific ocean यानि की 18 degree south से आपको 149 degree west वेस्ट होता है और डार्वीन इनर्थन इस देखेंगे इसको इसमें कुछ important नहीं है आप इस देखेंगे ना तो अम नेक्स चरते हैं point जो हमारा है one set of the monsoon wind and withdrawal हम नेक्स point पढ़ेंगे one set of the monsoon and withdrawal कि हमारे country में जो मानसून कैसे राई होता है कैसे आता है और फिर किस तरह से वापस जाता है तो हम इसको देखते है तो बड़ा ऐसा करते हैं वीडियो लंबा हो जाएगा तो हम इसको next वीडियो में करते हैं point नमर आपका ये part नमर हो जाएगा फोड इसको हम fourth part में करेंगे next day okay तब तक लिए good bye